हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? हमारी kahaniya देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना भूलिएगा मत। इस कहानी के पिछले अंक में हमने देखा, साहूकार धनराज हथनी को मारने के बाद गुस्से में घर चला जाता है। देखता है कि उसके घर में ही बोरिंग पंप है। उसे देख, देवी, ये बोरिंग पंप यहाँ कैसे आया? अरे ये क्या, ये पंप यहाँ कैसे? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। गुस्से में साहूकार उसे उखाड़ने की कोशिश करता है। उसी क्षण उसका सिर हाथी के सिर में बदल जाता है। वो देख उसकी पत्नी चिल्लाने लगती है। उधर गांव वाले पानी के लिए कुएं के पास जाते हैं, पर वहां बोरिंग पंप नहीं था। तब हथनी लोगों से कहती है, आप सारे साहूकार के घर जाओ, बोरिंग पंप उन्हीं के घर में है। हथनी की बातें सुनकर वो हैरान हो जाते हैं। ये क्या, हथनी बात कर रही है? गांव में कुछ दिनों से ये कैसी अजीब घटनाएं हो रही है। पहले तो सूखा पड़ा, फिर हथनी के चलाने से बोरिंग पंप से पानी आया और अब हथनी हमारी तरह बात कर रही है। और क्या-क्या होने वाला है पता नहीं। हाँ हाँ, डर लगने लगा है अब तो। ये हथनी जब गांव में आई तो लोगों ने उसे मारकर भगा दिया, फिर पानी के लिए उसे ही खाना खिलाया। अजीब बात है। फिर सारे साहूकार के घर जाते हैं। उसे देख अचरज करते हैं क्योंकि उसका सिर अब हाथी का सिर है। सारे आपस में खुसफुसाते हैं, हाय राम, इसको अपने किए की सजा मिल रही है शायद। हथनी को कितनी बेरहमी से पीटा था इसने। तब साहूकार बोरिंग पंप चलाने लगता है। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि कोई उससे ये काम करवा रहा था। उसकी पत्नी देवी ये सब देख रोने लगती है। हाय राम, ये क्या हो गया मेरे पति के साथ? हमें किस पापों की सजा दे रहे हो भगवान? लेकिन साहूकार बड़ी शांति से लोगों के हाथ से फल खाता और पंप चलाकर उन्हें पानी दे देता। उतने में एक महिला देवी को सारी बातें बताती है। हाय, मेरे पति ने ऐसा व्यवहार किया उस हथनी के साथ, मैं अभी उसके पास जाती हूँ। और देवी दौड़कर हथनी के पास जाती है, पर उसे हथनी दिखाई नहीं देती। वो उसे बुलाती है, तुम कहाँ हो? एक बार मेरे सामने आओ। तुम्हारी वजह से मेरे पति का सिर हाथी का सिर हो गया है। उसे दोबारा मामूली इंसान बनाना है। मेहरबानी करके मेरे सामने आओ। तब हथनी वहां आ जाती है।
सुनो, मेरे पति को फिर से पहले जैसा कर दो। चलो अभी चलो मेरे घर। और रोने लगती है। तब हथनी देवी से कहती है, मैंने कुछ नहीं किया और ना ही मैं तुम्हारे पति के लिए कुछ कर सकती हूँ। तुम्हारे पति ने ही मेरे साथ दुर्व्यवहार किया। मैं गर्भवती हूँ ये जानकर भी उसने मुझे बुरी तरह से पीटा, क्रूरता की सारी हदें पार कर दी। उसकी सजा तो उसे भुगतनी ही होगी। मैं कुछ नहीं कर सकती। चाहो तो स्वामी जी से प्रार्थना करो, सारी उनकी लीला है। कहाँ है स्वामी जी? मैं उनसे विनती करूंगी। तभी स्वामी जी प्रकट हो जाते हैं। उन्हें देख देवी, स्वामी जी दया कीजिए, मेरे पति को वापस मामूली इंसान बना दीजिए, आपकी बड़ी कृपा होगी। स्वामी जी को उस पर दया आती है। देखो, तुम्हारा पति अपने पापों की सजा भुगत रहा है, तुम उसके लिए परेशान हो रही हो, इसलिए तुम पर दया की वजह से श्राप से मुक्ति पाने का मार्ग बता रहा हूं। देखो, इस हथनी को ले जाकर उसकी सही देखभाल करो। जब इसे बच्चा होगा तभी तुम्हारे पति को श्राप से मुक्ति मिलेगी। देवी भी ठीक है कहकर हथनी को अपने घर ले जाती है। साहूकार पंप चलाकर लोगों को पानी दिया करता और देवी हथनी का ख्याल रखती। कुछ दिन बीत गए। हथनी मजे से जीवन व्यतीत कर रही थी। मन ही मन, हे भगवान, आपका बहुत शुक्रिया, आपकी कृपा से मैं खुश और स्वस्थ हूँ। खाने के लिए मैं परेशान भटकती थी, उस वक्त स्वामी जी की कृपा से मुझे खाना मिलने की व्यवस्था की आपने, और अब मेरी देखभाल का जिम्मा इस परिवार को सौंपा। आपकी लीला अपार है प्रभु, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। भगवान को धन्यवाद देती है। कुछ दिनों के बाद गांव में तेज बारिश होती है। पानी की किल्लत दूर हो जाती है। नदी, तालाब, कुएं सारे पानी से भर जाते हैं और लोगों की पानी की समस्या दूर हो जाती है। साहूकार के घर से बोरिंग पंप भी गायब हो जाता है। तब जाकर साहूकार को सुध आती है। बीती बातों का एहसास होता है। वो अपनी करतूत पर शर्मिंदा होता है। हथनी के पास जाकर उससे माफी मांगता है। मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बड़ी निर्दयता का व्यवहार किया। पैसे के अहंकार से गांव के लोगों को बुरा भला कहा। हथनी कहती है, तुम्हारी गलती का एहसास हो गया है तुम्हें, दुखी मत हो, कुछ ही दिनों में तुम मामूली इंसान बन जाओगे। तब अपना अहंकार छोड़ खुशी खुशी जीवन व्यतीत करो। साहूकार उसकी बातों से खुश हो जाता है। वो भी हथनी की देखभाल करने लगता है। गांव वाले साहूकार के बारे में अपने किए की सजा भुगत रहा है। कितनी क्रूरता से मारा था उसने हथनी को। गुस्सा और अहंकार तो पूछो ही मत, उसके कर्मों का फल है और क्या। साहूकार उनकी बातें अनसुनी कर देता है, पर मन ही मन, मैंने पैसे तो बहुत कमाए, जब लोगों को पैसे की जरूरत होती तब मालिक मालिक करके मेरे आगे पीछे नमस्ते किया करते थे, और अब मेरे बुरे वक्त में मेरे बारे में उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। जान गया हूं मैं, सारे मेरे पैसे को सलाम करते थे, मेरी कोई इज्जत नहीं है गांव में, छी, मेरी कोई हैसियत नहीं है। पर मैंने अब तय किया है, मेरा सारा पैसा गरीब लोगों में बांट दूंगा। साहूकार उसके पास जो भी था, धन दौलत, सोना चांदी सारा लेकर हथनी के हाथों सबके घर घर जाकर बांट देता है। गांव वाले उसकी प्रशंसा करते हैं, देखा साहूकार कितना अच्छा है, गरीबों की मदद कर रहा है। हथनी की वजह से उसमें कई बदलाव आए हैं, बहुत लोगों की सहायता की है उसने। तो कुछ लोग, सौ चूहे खाकर बिल्ली चली हज को, इतने पाप किए हैं जीवन में, अब अपनी धन दौलत लुटाकर उन पापों का प्रायश्चित करना चाहता है। ऐसा कभी होता है भला? ये तरह तरह की बातें सुनकर भी साहूकार चुपचाप घर वापस आता है, दुखी हो जाता है। हथनी उसे दिलासा देती है, दुखी मत हो, ये तो जमाने की रीत है। चांद में भी दाग ढूंढने वाले इन लोगों को तुम्हारी अच्छाई का अंदाजा नहीं है। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है, तुमने अपने आप को बदल दिया है। तुम क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, ये तुम्हारा दिल जानता है। तुम्हें अपने किए पर कितना पछतावा हो रहा है ये मैं जानती हूँ। और हाँ, भगवान तो ये सब कुछ जानते हैं। तुम्हें किसी को जवाब देने की या अपने में आए बदलाव का सबूत देने की जरूरत नहीं है। साहूकार हथनी की बातें सुनकर, तुम कितनी अच्छी हो, एक तुम ही हो जो मुझे समझ सकती हो। मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा बर्ताव किया। उतने में हथनी जोर जोर से चीखने लगती है। साहूकार डर जाता है।
देवी भी आकर, क्या हुआ, ये क्यों चीख रही है? तब हथनी, मुझे पेट में काफी दर्द हो रहा है, आह ये कैसा दर्द है, रोने लगती है। देवी समझ जाती है कि इसे प्रसव पीड़ा शुरू हो गई है। हे प्रभु, माँ और बच्चे को स्वस्थ रखना। थोड़ी देर बाद हथनी एक प्यारे बच्चे को जन्म देती है। देवी और धनराज खुश हो जाते हैं। हथनी को बच्चा होते ही साहूकार फिर मामूली इंसान बन जाएगा, ऐसा स्वामी जी ने बताया था। सुनिए, अब हमारी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। वो सारे बहुत उत्साहित हो जाते हैं। पर धनराज मामूली इंसान नहीं बनता। उन्हें कुछ समझ में नहीं आता। दूसरे दिन भी साहूकार की स्थिति वैसी ही थी। उसका सिर इंसान के सिर में नहीं बदला। ऐसा क्यों हुआ? स्वामी जी के कहने के अनुसार हाथी को बच्चा होते ही वो मामूली इंसान क्यों नहीं बनता? फिर देवी और धनराज क्या करेंगे, ये कहानी के अगले अंक में देखेंगे।